Hello everyone, good afternoon, welcome back to Parcham. I am Pooja. आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी कि आप लोगों के एग्जाम सर पर हैं और आप लोग Bhakti Movement समझना चाहते हैं। बेसिकली आज का जो सेशन है ये Bhakti Movement है और नेक्स्ट क्लास में हम सूफी मूवमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि एक ही क्लास में पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, काफ़ी लेंदी क्लास हो रही थी, इसलिए आज मैंने Bhakti Movement को शामिल किया है। ये जो मूवमेंट है बेसिकली ये सेवन्थ सेंचुरी से लेकर लगभग सेवनटीन सेंचुरी के बीच में चला है। ये साउथ इंडिया से स्टार्ट होता है और धीरे-धीरे नॉर्थ इंडिया और पूरे भारत में एशिया तक ये फैल जाता है। अब क्यों, क्या रीज़न होते हैं Bhakti Movement को शुरू होने के, कौन इसे शुरू करता है, कौन-कौन important सेंट होते हैं जो Bhakti Movement की शुरुआत करते हैं, तो वो सारी चीज़ों को आज हमें डिस्कस करना है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं Bhakti Movement के बारे में। अच्छा, आज की क्लास का अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो parcham के एप्लीकेशन पे या parcham की website से आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो, अ, बेसिकली यहाँ पर जब कास्टिज्म बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, अ, हमारे भारत में, जब कास्टिज्म वर्ण, वर्ण व्यवस्था काफ़ी, अ, अच्छी नहीं थी, जो दलित वर्ग या नीची जाति के लोग होते थे उनके साथ जब अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता था, जो भी हमारे वेद हैं, उपनिषद हैं, उन सभी की भाषा संस्कृत है और आम ला-, नागरिकों के लिए वो समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता था। अगर आप भगवान को प्राप्त करना चाहते हो, अगर आप मोक्ष की प्राप्ति करना चाहते हो, तो आपको बड़े-बड़े क्या कराने पड़ते थे, हवन कराने होते थे, पूजा पाठ कराने होते थे और काफ़ी ये महंगा होता था। तो ये जो हाई क्लास है वो तो पूजा पाठ करा लेता था, लेकिन जो लो कास्ट के लोग थे वो पूजा पाठ नहीं करा पाते थे। साथ ही साथ जो प्रीस्ट, जो पंडित थे, ब्राह्मण थे, उनका कॉस्ट जो थी, मतलब, अ, पूजा पाठ करने के लिए जो पैसा लेते थे वो बहुत ज़्यादा लेते थे। एक तरीके से पूरा बिजनेस का माहौल था। तो उस समय ऐसी ज़रूरत थी कि सभी लोगों को शामिल किया जाए, सभी लोगों को, सभी धर्मों को, सभी जातियों को, सभी सेक्स के लोगों को शामिल किया जाए और भक्ति के मार्ग से जोड़ा जाए और किस तरीके से इनलाइटमेंट प्राप्त किया जा सकता है, किस तरीके से मोक्ष की प्राप्ति की जा सकती है, इस बारे में जोर दिया गया। ठीक है, इस पूरे सिस्टम में महिलाएं जो फीमेल थी उन्होंने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और धीरे-धीरे साउथ इंडिया से शुरुआत होते हुए नॉर्थ इंडिया पे पहुंच गया। Bhakti Movement का एक ही उद्देश्य था कि भगवान की भक्ति करनी है। क्या करनी है? भगवान की भक्ति करनी है। भक्ति ही एक मार्ग, मात्र रास्ता होता है कि आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हो, आप भगवान को प्राप्त कर सकते हो, तो भक्ति एकमात्र रास्ता होती है। अब भक्ति कैसे करनी है या फिर भगवान और आपके बीच में कैसा रिश्ता होना चाहिए, क्योंकि भक्ति मतलब प्रेम है ना, भक्ति मतलब प्रेम। अगर आप अपने भगवान से प्रेम करते हो तो आप उनकी भक्ति करोगे। तो किस तरीके से ये रिलेशन होना चाहिए, तो ये रिलेशन का कुछ लोगों ने अलग-अलग तरीके से बताया। लोग कहते हैं जैसे कि माँ और एक बच्चे का रिलेशन होता है, कितना प्यारा रिलेशन होता है, उन दोनों के बीच में कितना प्यार होता है। आप भगवान से भी वही रिलेशन बनाइए। कहीं कहीं पे लिखते हैं कि जो जैसे कि फ्रेंड्स होते हैं, जो मित्र होते हैं, मित्रों के बीच में जो रिश्ता होता है वही आप भगवान और भक्त के बीच में बनाइए।
ठीक है, इस तरीके से अलग-अलग तरीकों से डिफाइन किया गया कि किस तरीके से आपको भगवान के साथ कनेक्ट होना है और इनलाइटमेंट प्राप्त करनी है, मोक्ष प्राप्त करनी है, जिससे आपको ये जो आपका शरीर है ये खत्म हो जाएगा, आपको निर्वाण हो जाएगा, आपको मोक्ष मिल जाएगा, ये बार-बार आपको जन्म नहीं लेना पड़ेगा। इस अर्थ में ये लोगों को समझाना है और इसलिए Bhakti Movement की शुरुआत की जा रही है। Bhakti Movement की शुरुआत दक्षिण भारत से होती है। ठीक है, कहाँ से होती है ये शुरुआत? दक्षिण भारत से होती है। बेसिकली वेदों में, उपनिषदों में क्या लिखा हुआ है लोगों तक पहुंचाना है और लोगों को धर्म के साथ जोड़ना, यही इसका उद्देश्य है। बेसिकली अब दक्षिण भारत में भी दो कैटेगरीज होती हैं। एक जो उस समय जो है कि या तो भगवान राम को फॉलो करते हैं या भगवान कृष्ण को फॉलो करते हैं, ठीक है, या भगवान राम को फॉलो करते हैं या भगवान कृष्ण को फॉलो करते हैं या फिर भगवान शिव को फॉलो किया जाता है। तो यहाँ पे दो ब्रांचेज हैं, एक नयनार्स होते हैं और एक अलबर होते हैं। ये दोनों साउथ इंडिया में आपको मिलेंगे। तो इन लोगों ने ही इनिशिएट किया था। जो भगवान शिव की पूजा करते हैं वो क्या कहलाते हैं? नायनार कहलाते हैं, और जो भगवान विष्णु की पूजा करते हैं वो अलवर कहलाते हैं। ये दोनों कहाँ पे मिलेंगे? साउथ इंडिया में मिलेंगे। तो इनकी जो भी टीचिंग है, जो भी बातें हैं, जो भी थॉट हैं, पोइट्स हैं, वो सारी चीज़ें अलवर के जो कलेक्टिव सॉन्ग्स है वो कहाँ पर है? आपके प्रभादास में है। और जो इंटेलेक्चुअल साइड है वैष्णव की, वो आपको आचार्य में देखने को मिलेगी। तो नयनार कौन होते हैं? जो शिवा को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तिरुमलाई के बारे में, तो तिरुमलाई क्या है? जो, अ, नयनार के भजन हैं उनका जो संकलन है, कलेक्शन है, वो तिरुमलाई कहलाता है। ठीक है, जहाँ पे भगवान शिव की उपासना कैसे करनी है उस पे फोकस किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर आप देखेंगे तेवरम, तेवरम जिसको द्रविड़ वेद भी कहा जाता है, ये भी नयनार से ही रिलेट करती है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट संत होते हैं, जैसे कि आप देखेंगे थिरुनीलकांत है, है ना, मेई पोरुल है। इनमें आपको जो फीमेल है इनका नाम याद रखना है करई कलकल अम्मयार। ये जो है वो नयनार है और एक फीमेल है जो कि इस धर्म को फॉलो कर रही है, प्रचार कर रही है, अपने भजनों को गा रही है, टीचिंग दे रही है। क्योंकि भगवान से कनेक्ट होने का एक दूसरा रीजन तरीका होता है भजन करो, गीत गाओ, ठीक है ना। तो उस तरीके से भी लोग इस भगवान को कनेक्ट कर रहे हैं। अलवर वो होते हैं जो भगवान विष्णु को फॉलो करते हैं, ठीक है। दिव्य प्र, दिव्य प्रबंध ये जो है वो कंपाइलेशन है, जो हम्स है या जो ये भजन है उनका कंपाइलेशन कहाँ मिलेगा? दिव्य प्रबंध में देखने को मिलेगा। इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट सेंट हुए हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है अंडाल। बेसिकली अंडाल जो है इनको साउथ की मीरा कहा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है। अंडाल को साउथ की मीरा कहा जाता है, पांड, पांड्य डायनेस्टी से रिलेटेड है और फीमेल अल्बर्ट सेंट है, ठीक है। तो इनका नाम स्पेशली हमको याद रखना है। इसके अलावा कुछ और नाम है, जैसे कि थ्रू माजीसाई करके हैं, फिर नंबलाबार हैं, तो ये भी कुछ सेंट है जो कि अलवर से बिलोंग करते हैं। अब भगवान की पूजा करनी है, अब भगवान की पूजा किस रूप में करनी, तो उसको भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया Bhakti Movement के सेंट्स के द्वारा, एक निर्गुण और एक सगुन। निर्गुण काफी टफ होता है और सगुन जो होते हैं वो थोड़े आसान होते हैं। निर्गुण में मतलब आपके पास कोई गॉड का स्टैच्यू नहीं है। निर्गुण का मतलब है कि आपको एक फॉर्मलेस गॉड, जिसका कोई स्टैच्यू नहीं है, वो कैसा दिखता है, कोई मूर्ति नहीं है, बस आपको अपने मन में कि हाँ कोई एक ब्रह्म शक्ति है, कोई एक पावर है, उस पे आपको बिलीव करना है और उसकी आपको पूजा करना है। ये कहलाती है निर्गुण भक्ति। निर्गुण भक्ति के लिए गुरु नानक हैं, रविदास हैं जिनको रैदास के नाम से जाना जाता है, और कबीर। कबीर बहुत ही फेमस पर्सनालिटी है जो कि निर्गुण शाखा से रिलेट करते हैं। दूसरी होती है शगुन। शगुन मतलब जो भगवान का एक स्टैच्यू बनाते हैं, घरों में मूर्तियां रखते हैं, मंदिरों में मूर्तियां रखते हैं और फिर पूजा पाठ करते हैं, तो वो शगुन कहलाते हैं। मतलब गॉड को एक फॉर्म दे दिया है, एक उसका स्ट्रक्चर बना दिया है, है ना। जनरली प्रेम से, शायरी से और भगवान की आराधना करते हैं। तुलसीदास, सूरदास, मीराबाई, ये सभी शगुन भक्ति धारा से हैं। तो आपने क्या क्या देखा कि Bhakti Movement क्यों शुरू किया, दक्षिण भारत से शुरू किया गया, समय कब से कब तक था, सेवन सेंचुरी से सेवनटीन सेंचुरी के बीच में Bhakti Movement चल रहा था। नॉर्थ इंडिया आने में Bhakti Movement को लगभग सिक्स हंड्रेड ईयर्स का समय लग गया। इतना समय क्यों लगा? क्योंकि उस समय तक इतना कुछ नहीं था, सब कुछ भली भांति अच्छा चल रहा था। लेकिन जैसे ही बैटल ऑफ तराइन होता है, बैटल ऑफ तराइन के बाद पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं और मोहम्मद गौरी भारत में आते हैं और धीरे धीरे इन्वेजन हो जाता है किसका, मुस्लिम्स का। धीरे धीरे मुस्लिम भारत में आने लगते हैं और फिर लोग अवेयर होते हैं कि किस तरीके से अपनी संस्कृति को बचा, बचाया जाए, किस तरीके से लोगों से कम्युनिकेट किया जाए, एक साथ कनेक्ट हुआ करे। तो एक तरीके से कैटलिस्ट का काम इन मुस्लिम्स लोगों ने किया था इस Bhakti Movement को नॉर्थ इंडिया में पहुंचाने के लिए। तो छह सौ साल लग गए साउथ इंडिया से नॉर्थ इंडिया में Bhakti Movement को जाने में। तो यहाँ पे अगर हम साउथ में बात कर ली, हमने नयनार और अलबर्स थे। नयनार ठीक है जो शिव को मानते थे, अलबर्स जो विष्णु को मानते थे, फिर निर्गुण और सगुण भक्ति धारा हमने देख ली। अब हमको बात करनी है इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन की, जो इंपॉर्टेंट सेंट हुए हैं उनके क्या क्या कंट्रीब्यूशन है, ब्रीफ में हम देखेंगे, जो जितनी बातें एग्जाम के लिए जरूरी हैं उतनी बातें ही करेंगे। अच्छा, यहाँ पे आप कॉपी पेन लेके जरूर बैठेगा क्योंकि बहुत सी चीज़ें मैंने शामिल की हैं, कई बार पढ़ाते पढ़ाते कुछ याद आ जाता है तो वो भी हम आपको बता देते हैं, तो आप नोट कर लेंगे तो आपके लिए जैसे बेटर होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं मेगस्थनीज के बारे में, आपको मैंने सिखाया है, नहीं सिखाया तो अभी हम एंशिएंट में पढ़ेंगे। तो मेगस्थनीज ने विष्णु को हेराक्लीज का नाम दिया है। तो हेराक्लीज कौन है? विष्णु है। किसने कहा? मेगस्थनीज ने अपनी जो पुस्तक लिखी थी ना उन्होंने, मेगस्थनीज ने इंडिका, उसमें विष्णु को जो है वो हेराक्लीज नाम दिया है। ठीक है, तो आइए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आदि गुरु शंकराचार्य के बारे में।
शंकराचार्य जी बेसिकली ये केरला से बिलोंग करते थे। इनका समय आप देखेंगे 1788 से 820 एडी के आसपास का रहता है। शंकराचार्य कहते हैं ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, मतलब एक ही सत्य है, वो ईश्वर है, वो ब्रह्म है, बाकी सब कुछ झूठ है। अगर आप बोल रहे हैं आज मैं 25 साल का हो गया हूँ, तो ये भी एक, अ, ड्रीम है, एक सपना है जो आज ना कल टूट जाएगा, ठीक है। तो सब कुछ मिथ्या है, केवल एक ही चीज सत्य है जो कि ब्रह्म है। तो हमको उस ब्रह्म के साथ जुड़ना है, और उस ब्रह्म के साथ आप कैसे जुड़ोगे? तो उस ब्रह्म के साथ जुड़ने का एक ही तरीका होता है, इनलाइटमेंट, ज्ञान की प्राप्ति। अगर आपको ज्ञान हो जाए तो आप उस ईश्वर के साथ जुड़ सकते हो और आपको मोक्ष प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। ऐसा किसने कहा? शंकराचार्य ने। तो उनसे पूछा गया हमको भी भगवान से कनेक्ट करना है, हमको भी मोक्ष प्राप्त करना है, आप तो हमें ज्ञान का मार्ग बताओ। तो उन्होंने बोला कि जब आपकी सारी चेतनाएं खत्म हो जाती हैं, सारी इच्छाएं खत्म हो जाती हैं, तब आप जो है वो ब्रह्मा से कनेक्ट हो सकते हो। जैसे आपको हिमालय में छोड़ दिया जाए बिना, अ, कपड़ों के और आपसे बोला जाए कि आपको वहाँ पे तपस्या करनी है, आपको ठंड का एहसास नहीं होना चाहिए, और जिस दिन आपको वो ठंड का एहसास होना बंद हो गया मतलब आपको इनलाइटमेंट हो गया, आपको सारी इच्छाएं खत्म हो गई। तो ज्ञान का मार्ग इन्होंने बताया जो कि काफ़ी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट था। तो शंकराचार्य ने क्या बताया हमें? ज्ञान का मार्ग बताया। इनको शंकर का अवतार कहा जाता है, शंकराचार्य को शंकर का अवतार भी कहा जाता है। इन केरला में इन्होंने शुरुआत की थी, ठीक है। जैसे जैसे, अ, जैसे अगर हम बात करते हैं बौद्ध धर्म के बारे में, तो बौद्ध धर्म में आपने देखा होगा अलग-अलग संघ थे, है ना, अलग-अलग विहार होते थे जहाँ पे सेंट रहा करते थे, जहाँ पे वो अपने शेयर, अपने थॉट्स को शेयर किया जा सकता था, बौद्ध की शिक्षाओं को स्प्रेड किया जा सकता था। वैसे ही इन्होंने भी सोचा कि हम अलग-अलग क्या करते हैं, मठ बनाते हैं जहाँ से हम वेदों और उपनिषदों का जो ज्ञान है वो लोगों तक पहुँचा सकेंगे, टीचिंग्स जो है वो लोगों तक पहुँचा सकेंगे और किस तरीके से ब्रह्म से कनेक्ट होना है लोगों को बता सकेंगे। इसलिए इन्होंने चार मठों की शुरुआत भी की थी। इसलिए शंकराचार्य को प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा जाता है। तो शंकराचार्य का दूसरा नाम क्या है? प्रच्छन्न बौद्ध है। बेसिकली शंकराचार्य का जन्म जैसे कि मैंने कहा केरला में हुआ और इनकी डेथ उत्तराखंड के केदारनाथ में हुई थी। अच्छा, इनके गुरु के नाम के बारे में बात कर लेते हैं। तो इनके गुरु कौन थे? इनके गुरु थे गोविंद योगी। कुछ बुक में गोविंद योगी मिलता है, कुछ बुक में गोविंद भागवत पदा देखने को मिलता है, तो वो इनके गुरु थे। अब ये जो शंकराचार्य हैं वो नॉन ड्यूलिज्म पे विश्वास करते हैं कि दो कोई चीजें नहीं है कि एक मैं हूं एक ब्रह्मा है, नो, एक मैं हूं एक ईश्वर है, नो, एक ही है। सारी दुनिया में बस एक ही ईश्वर है विच इज ब्रह्मा। आप भी किसके अंश हो? ब्रह्मा के अंश हो, आप उससे कनेक्ट करो, मोक्ष की प्राप्ति करो। तो नॉन ड्यूलिज्म को इन्होंने प्रमोट किया। अद्वैतवाद, VVIP question for UPSC and one day exam. और ये तो मेंस का टॉपिक भी बनता है। अद्वैतवाद, नॉन ड्यूअलिज्म किसने दिया था? तो वो आदि गुरु शंकराचार्य के द्वारा ही दिया गया था। तो इन्होंने चार मठ बनाए, जैसा कि मैंने कहा था टीचिंग्स को स्प्रेड करने के लिए। तो एक द्वारिका जगन्नाथपुरी में आप देखेंगे, एक द्वारिका है जो कि आपको वेस्ट में मिलेगा, एक जगन्नाथपुरी मतलब आपको एक ईस्ट में मिलेगा, एक श्रृंगेरी मठ है जो साउथ में मिलेगा, और बद्रीनाथ जो है वो आपको नॉर्थ में मिलेगा। इस तरीके से चारों डायरेक्शन में इन्होंने क्या बनाए, मठ बनाए, इसलिए इनको प्रच्छन्न बौद्ध के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने बेसिकली वेदों और उपनिषदों का जो है वो ट्रांसलेट किया और उसको पूरे में स्प्रेड किया। इन्होंने काफी सारी रचनाएं भी लिखी जिसमें विवेक चूड़ामणि, भज गोविंदम आदि जो रचनाएं हैं वो शंकराचार्य की ही हैं। ठीक है, इन्होंने भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र और उपनिषदों पर भाष्य लिखे, मतलब उनका ट्रांसलेशन भी किया, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो ये केरला से शुरू होता है हमारा Bhakti Movement. लेकिन अब प्रॉब्लम क्या फंस गई, ठीक है, ज्ञान तो अब हम प्राप्त कैसे करें, कैसे भगवान से जुड़ें, और हमको बहुत निराशा हो गई कि यार हम तो इतने दिनों से सपना देख रहे हैं कि जो दुनिया में सब कुछ दिख रहा है वो सब व्यर्थ है, सब कुछ झूठा है, जैसे कि इन्होंने कहा सिर्फ सभी, सिर्फ ब्रह्मा सत्य है, बाकी सब तो मिथ्या है। तो लोगों में एक बहुत निराशा आ जाती ना, आपको कल, कल बोले कि आप 25 साल के हो गए हो और फिर कल को आपकी नींद खोले कि अरे कुछ भी नहीं, हम तो सपना देख रहे थे, तो कितना बुरा सा लगेगा। और ज्ञान प्राप्ति का रास्ता है, भगवान से जो कनेक्ट होने का रास्ता है वो भी बहुत डिफिकल्ट है। तो बहुत से लोग आगे आते हैं और इनकी विचारधाराओं का आलोचना करते हैं, है ना, क्रिटिसाइज करते हैं कि नहीं। तो उनमें पहले आते हैं ये रामानुजाचार्य, राम अनुजाचार्य, ठीक है, 1017 से 1113 80 के बीच में आते हैं। अब लोग इनसे मिल रहे हैं और इनसे पूछ रहे हैं यार वो शंकराचार्य ने रास्ता बताया था वो तो काफी डिफिकल्ट हो रहा है, ज्ञान कैसे मिलेगा ज्ञान? तो उन्होंने बोला ज्ञान को रखते हैं अभी थोड़ी देर बाजू में, भक्ति का रास्ता अपनाओ। भक्ति भी एक रास्ता होती है जिससे आप भगवान को प्राप्त कर सकते हो। तो विशिष्ट द्वैतवाद, विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत कौन देते हैं? रामानुजाचार्य देते हैं। इन्होंने कहा कि आप अगर भगवान को प्राप्त करना चाहते हैं तो दूसरा रास्ता अपनाइए। दूसरा रास्ता क्या हो जाएगा आपका? भक्ति हो जाएगा। आप भगवान की भक्ति कीजिए, आपको पूजा पाठ कर्मकांड करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। आप बस भगवान की भक्ति कीजिए। ऐसा नहीं है कि आपको मंदिर में बैठना जरूरी है, भगवान की मूर्ति रखना जरूरी है, उनको छप्पन भोग लगाना जरूरी है, भजन कीर्तन नहीं। जो तरीका है हृदय से भगवान को याद करो कि भगवान प्रेम की भाषा समझते हैं, ऐसा रामानुज, रामानुजाचार्य ने कहा, और आप बिल्कुल भगवान से कनेक्ट कीजिए। इन्होंने श्री संप्रदाय की शुरुआत की थी, इन्होंने श्री संप्रदाय की शुरुआत भी की थी।
ठीक है, अब ये जो थे वो तमिलनाडु से बिलोंग करते थे। अगेन ये आपके दक्षिण भारत से शुरू होती। इनके जो गुरु हैं वो यादव प्रकाश है या यादव प्रेक्षा के नाम से जाना जाता है। तो यादव प्रकाश जो है वो इनके गुरु कहलाते हैं। तो इन्होंने कहा there is a little difference between the Atma and Brahma, मतलब हम अलग हैं और ईश्वर अलग है, थोड़ा सा अंतर है, लेकिन आप दोनों एक हो सकते हो, आपस में कनेक्ट हो सकते हो, बस आपको करना क्या है, भक्ति करना है। तो भक्ति का मार्ग इन्होंने बताया। ठीक है, इतनी चीजें उन्होंने बताई। ये एक वैष्णव संत थे, ये वैष्णविज्म को फॉलो करते थे, मतलब ये भगवान विष्णु को उपासक थे, भगवान विष्णु की उपासना करते थे। ठीक है, चलो इसकी बात कर लेते हैं। इसके अलावा उन्होंने श्री भाष्य लिखा है, गीता भाष्य लिखा है और वेदार्थ संग्रहम, ये पुस्तकें जो हैं वो इनके द्वारा लिखी गई हैं। ठीक है, रामानुजाचार्य जो हैं, जैसे कि मैंने बताया शंकराचार्य को शंकर का अवतार मानते हैं, वैसे रामानुजाचार्य को विष्णु का अवतार मानते हैं। इस बात को भी नोट डाउन कर लेंगे ना, विष्णु का अवतार उन्हें माना जाता है। चलो अगले व्यक्ति जो आते हैं वो निम्बकाचार्य आते हैं। कौन आते हैं? निम्बकाचार्य। इनके गुरु का नाम क्या है? नारद है। इनके गुरु का नाम क्या है? नारद है। और ये हमारे साउथ इंडिया मतलब उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं। और इनका जो Bhakti Movement का जो एरिया है वो मथुरा है। इनके Bhakti Movement का एरिया कौन सा है? इनके Bhakti Movement का एरिया है मथुरा। ये हमारा नॉर्थ इंडिया से बिलोंग करते हैं। इनका गुरु, इनके गुरु का नाम नारद है, निम्बकाचार्य। इन्होंने कहा हम वैष्णविज्म को फॉलो करते हैं, भगवान विष्णु के उपासक है, लेकिन भगवान विष्णु की हम भगवान कृष्ण के रूप में आराधना करते हैं। राधा कृष्ण, राधा कृष्ण, राधा कृष्ण। तो निम्बकाचार्य ने भग, भगवान कृष्ण की भक्ति पे जोर दिया, इसलिए इनको सुदर्शन चक्र, जो भगवान कृष्ण रखते हैं ना, गोल गोल सुदर्शन चक्र का अवतार इनको माना जाता है। ठीक है, तो निम्बकाचार्य को सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है। ठीक है, जब रामानुजाचार्य चल रहे थे साउथ में, उसी समय ये भी चल रहे थे, मतलब एक दूसरे के कैसे हैं, कंटेम्पररी हैं, मतलब एक दूसरे के जो है वो समकालीन ये दोनों काम कर रहे हैं। इन्होंने द्वैताद्वैतवाद, द्वैताद्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। किसने? रामानुज निम्बकाचार्य ने। तो आपने क्या देखा, अद्वैतवाद, नॉन डुअलिज्म किसने दिया? शंकराचार्य ने। फिर इसको स्पेशल बना दिया, विशिष्ट, विशिष्ट द्वैतवाद किसने दिया था? रामानुजाचार्य ने। द्वैताद्वैतवाद किसने दिया? तो आपका आंसर जाएगा निम्बकाचार्य ने। ठीक है, चलो अगली बात कर लेते हैं हम। इन्होंने सनक संप्रदाय की भी स्थापना की थी निम्बकाचार्य ने। अगली बात कर लेते हैं माधवाचार्य। 1238 से 1319 एडी के बीच का जो समय है वो माधवाचार्य के नाम के लिए जाना जाता है। इन्होंने ब्रह्म संप्रदाय, ब्रह्म, ब्रह्म संप्रदाय की फाउंडेशन की थी, स्थापना की थी माधवाचार्य ने। ठीक है, अब इनकी बात कर लेते हैं तो इन्होंने जैसे कि आदि गुरु सर शंकराचार्य थे, उन्होंने अद्वैतवाद मतलब डुअल नॉन डुअलिज्म का सिद्धांत दिया था और उन्हीं के और रामानुज रामानुजाचार्य ने विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। तो इनकी आलोचना की, इनकी क्या की आलोचना की और इन्होंने द्वैतवाद का सिद्धांत दिया, मतलब ड्यूलिज्म का जो सिद्धांत है, ड्यूलिज्म के बारे में किसने कहा? निम्बार्काचार्य ने कहा कि हम अलग हैं, ब्रह्मा अलग हैं, हमको ब्रह्मा की उपासना करनी है। इन्होंने आनंद आनंद तीर्थ आनंद तीर्थ नाम से एक रचना भी की है। इनकी रचना का क्या क्या नाम है? आनंद तीर्थ इनकी एक रचना है। इसके अलावा इन्होंने अनुव्याख्यान करके एक अपनी पुस्तक भी लिखी है। केवल आपको मोक्ष मिल सकता है, वो भी कैसे? ईश्वर की कृपा से। और ईश्वर की कृपा आप पे कब आएगी? जब आप भक्ति से जुड़ेंगे, जब आप भक्ति और ज्ञान के जरिए ही इसको प्राप्त कर सकते हैं। मतलब ज्ञान भी एक रास्ता और भक्ति भी एक रास्ता हो सकती है। God, soul and matter are unique in nature and are irreducible to each other. ईश्वर, आत्मा और पदार्थ प्रकृति में अद्वितीय हैं और एक दूसरे से अपरिवर्तनीय हैं। इन्होंने ब्रह्म संप्रदाय की खोज की थी, स्थापना की थी, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। चलो अब यहाँ पे हम वीर शैव धर्म की बात कर लेते हैं और इसके अंदर भी बहुत ज़्यादा सेंट होते हैं। बेसिकली कर्नाटका में ट्वेल्थ सेंचुरी में वीर शैव आंदोलन या मूवमेंट की शुरुआत होती है और इसकी शुरुआत कौन करते हैं? बसवन्ना और अल्लाह प्रभु इसकी शुरुआत करते हैं दक्षिण भारत में। ये भी लोगों को बताती है कि क्योंकि उस समय जो है वीमेंस की कंडीशन अच्छी नहीं थी, वीमेंस को अच्छे तरीके से ट्रीट नहीं किया जाता था, तो और कास्ट सिस्टम भी था, उन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वीर शैव मूवमेंट की शुरुआत की गई थी, जो कि मूर्ति पूजा, अनुष्ठानों, कर्म कांडों के खिलाफ थी। ये चुनौतियां देता था, आ, बोलता था कि जाति व्यवस्था गलत है, है ना। और पुनर्जन्म के सिद्धांत जो थे, रिवर्थ का जो कॉन्सेप्ट था, उस पर भी इन्होंने क्वेश्चन किया। ये लोग मैरिज रिवर्ट, जो मैरिज होती थी वो आपकी विडो रीमैरिज को अलाउ करते थे। इसके अलावा इन्होंने कहा था कि जो छोटी उम्र में मतलब बाल विवाह को इन्होंने अपोज किया, ठीक है। इन्होंने अपनी जो कविता है, बसवन्ना ने अपनी कविताएं जो है वो लोगों तक फैलाई, जिसको वचनास के नाम से जाना जाता था, ठीक है। अब इसके अंतर्गत भी कई सारे सेंट हुए, जैसे कि सबसे पहले बात कर लेते हैं रामानंद के बारे में। 14 से लेके 15 सेंचुरी के बीच में रामानंद आते हैं। रामानंद वो पहले व्यक्ति हैं जो Bhakti Movement को नॉर्थ से, साउथ से नॉर्थ को लेके गए। तो नॉर्थ में Bhakti Movement को लाने वाले व्यक्ति कौन है? रामानंद। अब रामानंद जो है वो किसके स्टूडेंट है? तो रामानुजाचार्य जो है उनके स्टूडेंट जो है वो रामानंद है, ठीक है। अब ये दक्षिण भारत में आते हैं, उत्तर भारत में आते हैं और Bhakti Movement को शुरुआत करते हैं।
ठीक है, ये इलाहाबाद से रिलेटेड है। कहाँ से रिलेटेड है ये? इलाहाबाद से ये रिलेटेड है। बेसिकली ये कृष्ण के स्थान पर राम की पूजा करने के लिए कहते हैं, राम भक्त हैं ये, राम की पूजा करने के लिए बोलते हैं। और इनके ट्वेल्व शिष्य हैं, ट्वेल्व स्टूडेंट्स हैं इनके, जिनको अवधूतस के नाम से जाना जाता है। बेसिकली ये जो बारह शिष्य हैं उनके अलग अलग कास्ट, कोई जुलाहा है, कोई नाई है, कोई चमार है, मतलब जो दलित वर्ग नीची कास्ट है वहां से वहां से इनके शिष्य, जैसे कि कबीर, तो कबीर जो है वो रामानंद के शिष्य हैं। कबीर के बाद रविदास रामानंद के शिष्य हैं, धन्ना सेन, ये सभी रामा रामानंद के शिष्य होते हैं, स्टूडेंट होते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे आपको याद रखना है कि शंकराचार्य ने Bhakti Movement शुरू किया, रामानंद रामानंद उस Bhakti Movement को जो है वो कहाँ पर लेके आया, नॉर्थ में लेके आया है। और नॉर्थ में सबसे ज्यादा Bhakti Movement किसी ने स्प्रेड किया है तो वो कबीर है। ठीक है, तो कबीर ने उसको फैलाया। चलो, अब इनका जो केंद्र था, इलाहाबाद में इनका जन्म हुआ, लेकिन इन्होंने जो अपनी टीचिंग दी, लोगों को इकट्ठा किया, तो इनका जो केंद्र था वो बनारस था। क्या था इनका केंद्र? बनारस था। और इनके द्वारा एक बहुत ही अच्छी पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है आनंद भाष्य। तो आनंद भाष्य बुक भी जो है वो रामानंद के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, चलो अगली बात कर लेते हैं हम। कबीर, रविदास, जैसे कि मैंने कहा, ये सब इनके कौन है? शिष्य हैं। इन्होंने ज्ञान लीला, योग चिंतामणि, वैष्णव माता, भा, बाज भास्कर, है ना, और रामकर पद्धति, ये सभी जो पुस्तकें भी हैं, बुक्स हैं, ये भी रामानंद के द्वारा ही लिखी गई हैं। इन्होंने जाति प्रथा का विरोध नहीं किया, बल्कि इनको कहा कि सभी धर्म के लोग हमसे आके जुड़ सकते हैं, मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं। अगले जो होते हैं वो कबीर दास होते हैं। कबीर के दोहे जगत प्रचलित हैं, है कि नहीं है? तो 1440 से 1510 एडी, तो यहाँ पे देखो 1510 ये पूरा जो है यहाँ पे मुगल आ चुके हैं, मुगल आ चुके हैं। अब बात आ रही है कि हिंदू मुस्लिम एकता पे जोड़ देना, तो राम और रहीम एक ही हैं, राम और रहीम एक ही हैं, ये स्टेटमेंट किसका था? तो वो स्टेटमेंट कबीर का था। रामानंद के शिष्य थे कबीर और हिंदू मुस्लिम को एक करने का कोशिश किया। ये निर्गुण सेंट थे, मतलब भगवान का कोई आकार नहीं, कोई स्टैचू नहीं, बस याद करना है अपने मन में और भगवान की आराधना करनी है, पूजा करनी है। तो बिल्कुल निर्गुण सेंट थे और इन्होंने बहुत ज़्यादा जो ऑर्थोडॉक्स आइडियाज़ थे, चाहे वो मुस्लिम्स के हों या हिंदू के हों, उनको क्रिटिसाइज किया, है ना, रूढ़िवादी विचारधाराओं से अलग थे। इन्होंने मूर्ति पूजा, उपवास, तीर्थ, इन सब पे जो है वो गलत बताया। अब इनके जो बहुत सारे दोहे हैं, है ना, फिर तो इनके जो शिष्य होते हैं, इनके शिष्यों के द्वारा जो कबीर के दोहे हैं उनको कलेक्ट किया जाता है, स्टोर किया जाता है, जिसको बीजक कहते हैं। वीवीआईपी क्वेश्चन है, बीजक क्या है? तो बीजक कबीर के दोहों का संकलन है। ठीक है, कबीर ने बेसिकली ये जो है घूमते रहते थे, है ना, सभी धर्मों को मान रहे हैं, घूमते रह रहे हैं, तो ये खिचड़ी, पंचमेल खिचड़ी इनकी भाषा रही है। क्या रही है? पंचमेल खिचड़ी इनकी भाषा रही है, इसको भी याद रख लेंगे। ठीक है, इसके अलावा सदुक्कड़ी इनकी लैंग्वेज रही है, जो कि इनके दोहों की लैंग्वेज है।
ठीक है, अगली बात कर लेते हैं चैतन्य महाप्रभु, पश्चिम बंगाल के विष्णु हैं ये। ठीक है, चैतन्य महाप्रभु 1486 से 1533 एडी के बीच का इनका समय रहा है। ये इन्होंने बंगाल में आधुनिक वैष्णववाद के संस्थापक रहे हैं। मतलब बंगाल में Bhakti Movement का श्रेय किसको जाता है? चैतन्य महाप्रभु को ही जाता है। ये पश्चिम बंगाल नदिया जो डिस्ट्रिक्ट है वहां के रहने वाले थे, वहां पर इनका जन्म हुआ था। इन्होंने कहा था भगवान की भक्ति करने का रास्ता है, भजन करो, गीत गाओ, है ना, भगवान की आराधना करो। हरे रामा हरे कृष्णा जो आज बोलते हैं ना, वो जाप लोकप्रिय चैतन्य महाप्रभु के द्वारा ही बनाया गया है। ये सगुण उपासक थे और कृष्ण उपासक थे। सगुण मतलब भगवान का स्टैचू बना के उनकी पूजा करना, ये सगुण उपासक थे और कृष्ण उपासक थे। ठीक है, इनकी जो फिलॉसफी है वो अचिंत भेद अभेद दर्शन कहलाती है। ठीक है, इन्होंने जो है वो हरि की पूजा पे ही बिलीव किया था। इन्होंने संस्कृत में एक पाठ लिखा है जिसका नाम है शिक्षा स्तकम। तो इनके द्वारा एक दर्शन या इसका एक पाठ भी लिखा गया है। आज के समय में जो इस्कॉन सोसाइटी चलती है, है ना, उसको भी शुरुआत इनके द्वारा ही, मतलब उस समय से इसके नींव रखना शुरू हो गई थी। हालांकि फाउंडर कोई और है, लेकिन हरे रामा हरे कृष्णा वाला जो जाब है इस्कॉन के एक तरीके से नींव रखने का काम भी इनके द्वारा ही किया गया था। ठीक है, इनका जो केंद्र था, मतलब जहां पे इन्होंने अपनी टीचिंग्स दी, तो एक केंद्र इनका वृंदावन भी था। फिर ये वृंदावन आ गए थे और वृंदावन में भगवान कृष्ण के भजनों को गाया। इनको कृष्ण का अवतार भी कहा जाता है या गौरांग महाप्रभु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गौरांग महाप्रभु या कृष्ण का अवतार चैतन्य महाप्रभु को कहा जाता है। ठीक है, इनके एक शिष्य थे जिनके द्वारा चैतन्य भागवत करके, हाँ, चैतन्य भागवत करके जो है वो इनकी ऑटोबायोग्राफी या इनके चरित्र के बारे में, इनकी टीचिंग के बारे में लिखा गया है। वृंदावन दास, नाम क्या है? वृंदावन दास इनके स्टूडेंट थे जिन्होंने चैतन्य भागवत लिखा है। इनका एक और नाम था विद्याधर। विद्याधर के नाम से भी चैतन्य महाप्रभु को जाना जाता था, तो इनका नाम याद रख लेंगे। अगले व्यक्ति आते हैं वल्लभाचार्य। 1479 से 7051 एडी के बीच में ये आते हैं। ये भी भगवान कृष्ण के उपासक होते हैं। ये मतलब जैसे कबीर की तरह ये मतलब शादीशुदा जीवन व्यतीत करने पे यकीन रखते हैं, और लेकिन भगवान की भक्ति को मानना है, भगवान की भक्ति को शुद्ध रूप में मानना है, तो शुद्ध अद्वैतवाद का सिद्धांत ये देते हैं। मतलब भगवान की पूजा इन्होंने भगवान कृष्ण के बचपन के रूप के रूप में की थी। श्रीनाथ, श्रीनाथ जी के रूप में भगवान कृष्ण की पूजा ये करते भगवान, क्योंकि बोलते हैं कि बचपन जो होता है वो सबसे प्योर होता है, तो भगवान के प्योरेस्ट फॉर्म की प्योर नॉन ड्यूलिज्म को हम फॉलो करते हैं। ये किसने बोला? वल्लभाचार्य ने। और श्रीनाथ जी के रूप में भगवान कृष्ण की पूजा करना शुरू करते हैं। इसके अलावा रुद्र संप्रदाय की भी स्थापना जो है वो वल्लभाचार्य जी के द्वारा की गई है। अगले आते हैं सूरदास।
सूरदास 1486 से 1563 एडी के बीच में का समय आता है। सूरदास जो है वो बल्लभाचार्य के शिष्य हैं। वल्लभाचार्य के बारे में बात की तो सूरदास वल्लभाचार्य के शिष्य हैं, तो वहां पे वो भी भगवान कृष्ण की पूजा करते हैं, ये भी भगवान कृष्ण की पूजा करते हैं। ये भी राधा कृष्ण राधा कृष्ण का पोएट गाते हैं, गजम, भजन गाते हैं, ठीक है ना। इनके जो भी दोहे हैं, कविताएं हैं, रचनाएं हैं, वो सभी ब्रज भाषा में हैं। इन्होंने सूरसागर, सूरसरावली जैसी कई सारी रचनाएं लिखी हैं। साहित्य लहरी, सूरसागर, सूरसरावली, साहित्य लहरी, ये सभी जो हैं वो किसकी रचना है? सूरदास जी की रचना है। बचपन से अंधे होते हैं लेकिन भगवान कृष्ण के बड़े भक्त होते हैं। मीराबाई, इनसे तो सभी परिचित है। भगवान कृष्ण की सबसे बड़ी भक्ति के लिए जो जानी जाती हैं वो मीराबाई कह जाती हैं। 1498 से 1546 एडी के बीच में इनका समय है। बेसिकली मेवाड़ के जो राजा होते हैं, राजा राणा सांगा, तो राणा सांगा के बेटे की ये वाइफ होती हैं मीराबाई, मतलब बहुत अपर हाई क्लास से ये बिलोंग करती हैं। लेकिन उसके बाद भी इन्होंने भगवान कृष्ण की भक्ति की। भगवान कृष्ण को ये अपना प्रेमी के रूप में, भगवान कृष्ण को अपने पति के रूप में ये भक्ति करती हैं। कौन? मीराबाई। और बहुत सारे भजन गाती हैं भगवान कृष्ण के लिए, बहुत सारे भजन इन्होंने गाए हैं मीराबाई ने। मीराबाई के जो भजन है उनको पदावली कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनके भजनों को? पदावली के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलो अगली बात कर लेते हैं तुलसीदास जी, भगवान राम के भक्त। तुलसीदास जी जो है वो ये अकबर का पीरियड आ चुका, अकबर आ चुके हैं, तो अकबर के पैरेलल जो है वो अब तुलसीदास चल रहे हैं। 1532 से 1623 एडी का समय जो है वो तुलसीदास जी का होता है। तुलसीदास जी का जन्म एक ब्राह्मण परिवार में होता है और ये अकबर के साथ चल रहे हैं। इन्होंने काफी सारी रचनाएं की है, जैसे कि रामचरितमानस, विनय, विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली, बरवैया रामायण, गीतावली, रामलला, ये सभी रचनाएं जो हैं वो किसकी हैं? आपके तुलसीदास जी की हैं। तुकाराम जी 1598 से 1615 का इनका समय रहता है। तुकाराम जी जो है बेसिकली ये आपके महाराष्ट्र साइड आपको देखने को मिलेंगे। बेसिकली एक शूद्र जाति के होते हैं, मतलब एक लोअर क्लास के होते हैं, लेकिन फिर भी टीचिंग को अडॉप्ट करते हैं, ज्ञान और भक्ति का मार्ग चुनते हैं भगवान से कनेक्ट होने के लिए। और फिर शिवाजी के समय तुकाराम जी होते हैं और शिवाजी को जो है वो बहुत सारी शिक्षाएं भी देते हैं, है ना। तो शिवाजी के समकालीन तुकाराम जी होते हैं। इन्होंने बरकारी संप्रदाय की शुरुआत की थी। बरकारू सेक्ट की शुरुआत जो है वो इनके द्वारा ही की गई थी। ये बिट्ठल के भक्त थे, बिट्ठल के भक्त थे और हिंदू मुस्लिम एकता पे इन्होंने बहुत ज्यादा बल दिया। इनके जो टीचिंग के कंटेंट है उनको अभंग कहा जाता है। इनके टीचिंग के कंटेंट को क्या कहते हैं? अभंग कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेंट हुए थे।
गुरु नानक जी के बारे में हम सिख मूवमेंट में डिस्कस कर लेंगे, पूरे सिखों के दसों गुरु के बारे में हम उनकी जो इंपॉर्टेंट बातें होंगी वो नेक्स्ट क्लास में सूफी मूवमेंट के साथ डिस्कस कर लेंगे। अब इम्पैक्ट क्या हुआ Bhakti Movement का, तो Bhakti Movement का कुछ इम्पैक्ट देख लेते हैं। सबसे पहले जो सती व्यवस्था थी उस गलत प्रैक्टिस को बंद करने की कोशिश की गई, सोशल रिफॉर्म किए गए, कास्टिज्म जो इतना रिजिड था उसको थोड़ा सा लिबरल बनाया गया, कास्टिज्म जैसी कुप्रथाओं को कम किया गया, वीमेंस ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आपने अंडाल देखी, मीराबाई देखी, ये सभी वीमेंस थी जो इस Bhakti Movement में शामिल हुई। Bhakti Movement संस्कृत में नहीं था, जो व्यक्ति जहां रहता था वहां की लोकल भाषा में ही टीचिंग करता था, तो लोकल भाषा का भी डेवलपमेंट हुआ और लोगों को कम्युनिकेशन करना आसान हुआ। जैसे कि सूरदास ब्रज भाषा में लिखते हैं तो तुलसी जो है वो अवधी में बात करते हैं, चैतन्य महाप्रभु बंगाली में बात करते हैं तो मीराबाई हिंदी और राजस्थानी में बात करती हैं। मतलब सारी रीजनल लैंग्वेज में लोग आपस में बात कर रहे हैं तो कम्युनिकेशन बहुत आसान हो जाता है, है ना। तो जिससे लोगों में स्प्रेड हुआ ये Bhakti Movement काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे हिंदू मंदिर में चाहे कीर्तन हो, दरगाह में चाहे कव्वाली हो, गुरुद्वारे में या गुरबानी हो, मतलब हर एक तरीके से Bhakti Movement को प्रमोट किया गया था, है ना। हर एक तरीके से भजनों के माध्यम से, कव्वाली के माध्यम से, गुरुवाणी के माध्यम से। इसके अलावा समानता और भाईचारे की भावना विकसित हुई, लोग आपस में इंटरेक्ट होना शुरू हुए, सभी धर्मों के लोग, सभी जाति के लोग इसमें शामिल हो रहे थे, ठीक है। भक्ति और ज्ञान को मोक्ष का रास्ता बताया गया, उदार नीतियों को फॉलो किया गया, पूजा पाठ कर्म कांड पे ध्यान नहीं दिया गया। तो ये कुछ खास रिफॉर्म्स जो हैं वो Bhakti Movement के अंदर देखने मिले और लगभग 800 सालों तक ये पूरा Bhakti Movement चलता रहा, साउथ से लेके नॉर्थ तक। हिंदी में जैसे मैंने बोला कबीर, सूरदास, तुलसीदास थे, मराठी में नामदेव, एकनाथ, तुकाराम जी, बंगाली में चैतन्य महाप्रभु वगैरह थे, राजस्थानी में मीराबाई बिहारी थे, पंजाबी में गुरु नानक थे, अभी हम देखेंगे, है ना। तो अलग अलग भाषाओं में अलग अलग जो सेंट आए और अपने टीचिंग्स को इन्होंने दिया, अपने तरीके से इन्होंने भक्ति की। सो, ये था पूरा एक Bhakti Movement. इसका जो सेकंड पार्ट है मतलब सूफी मूवमेंट, वो हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। तब तक take care and bye bye.